हेलो एवरीवन, मैं मिथुन सिंह स्वागत करता हूँ आप सभी का। आशा करता हूँ आप सभी बहुत अच्छे होंगे। झारखंड सहायक आचार्य छब्बीस हज़ार एक पदों के लिए जो भर्ती आई हुई है, आपको पता होगा कि इसका आखिरी पेपर की जो है शुरुआत हो चुकी है पेपर फोर की। और पेपर फोर में जो है पैटर्न को कैसे फॉलो किया जा रहा है, क्वेश्चन कैसे पूछे जा रहे हैं, इसके बारे में हम लोग इस वीडियो में बात करेंगे। मैंने कल ही आप लोगों को प्रॉमिस किया था कि मैं आपको पेपर फोर का जो एनालिसिस है, डीप एनालिसिस, उसके बारे में बताऊंगा कि देखो एक्चुअली हुआ क्या ना कि पेपर फोर में जो है तीन सब्जेक्ट हैं और पेपर फोर में जो तीन सब्जेक्ट हैं तीनों ही ग्रेजुएशन में जो बच्चे ऑनर्स पेपर में पढ़ते हैं उनके सिलेबस को इंक्लूड किया गया था। और बार बार लोग बोल रहे थे कि ये तो आईएएस से भी ज़्यादा डिफिकल्ट क्या है, सिलेबस है, लेकिन पैटर्न जो है थोड़ा सा ढीला पूछा गया था और आउट ऑफ सिलेबस भी क्वेश्चन आए हैं। अब बोलोगे ऐसा कैसे, झूठ बोल रहे हो आप। तो देखिए जिनका मैथमेटिक्स है वो नीचे कमेंट करके आपको बता देंगे, सहमत हो जाएंगे मेरी बात से कि मैथ्स का जो सिलेबस है खास करके उसमें जो है सवाल पूछे गए थे कंपिटेटिव मैथमेटिक्स की, जैसे कि डिस्टेंस से क्वेश्चन पूछे गए थे, बोट वाला सवाल पूछा गया था जो आपने टेन में पढ़ा होगा, तो डिस्टेंस स्पीड से सवाल बने थे। तो ये सब सिलेबस में है क्या, आप जाकर सिलेबस देखिए मैथमेटिक्स का, इसमें ये सब सवाल थे नहीं, कंपटीशन का सवाल था ही नहीं। इसमें आप ट्रिगो पढ़ सकते हो, हाइपरबोला, पाराबोला, इलिप्स, तो ये सब सवाल बन सकते थे, लेकिन उन्होंने जो है वो वैसे वहाँ से भी सवाल दिए हैं, ऐसा नहीं कि वहाँ से सवाल नहीं आया है, लेकिन ये जो कॉम्पिटिटिव मैथमेटिक्स है वो भी सवाल पूछे गए थे। और मैं फिर से बता दूं, क्लास एट नाइन टेन यहाँ से जो है सवाल पूछे जाएंगे। आपका हिस्ट्री हो, ज्योग्राफी हो, हिंदी हो, हिंदी वाले तो व्याकरण के सवाल जरूर करके जाए, व्याकरण के क्वेश्चन को जो है जरूर करके जाएं। हिंदी वाले के लिए ये बहुत फ्रूटफुल होगा। अगर आपका इंग्लिश है तो ग्रामर को जरूर करके जाएं आप। ग्रामर अगर आपका ठीक नहीं है तो आप एग्जाम में ठीक से जो है नहीं कर पाओगे। आप बोलोगे हमें तो साहित्य पढ़ना है, तो देखिए सिलेबस में मैथमेटिक्स वाले में भी नहीं था, लेकिन पूछा गया था। अब मैं बात आपको बताता हूँ केमिस्ट्री की बात। तो देखिए केमिस्ट्री में एक सवाल बना था जो कि बहुत ही ईजी था, जो मुझे अभी भी याद है कि एटॉमिक नंबर को आप जो है किससे डिनोट करोगे, एटॉमिक नंबर को जेड से डिनोट किया जाता है। तो ऐसे बेसिक सवाल भी पूछे गए थे, जैसे कि एक सॉल्यूशन है उसमें है सपोज कर लो कि 100 ग्राम क्या है वाटर है और 35 ग्राम जो है चीनी है, शुगर है, तो इन दोनों को मिलाकर जो सोल्युबिलिटी क्या बनेगा चीनी का, ये सवाल इस तरीके से जो है मोलिटी वाले भी सवाल भी बने थे। तो क्लास एट नाइन टेन के जो है क्वेश्चन को जरूर करके जाएं। मैं आपको फिर से बता दूं, सब्जेक्ट आपका कुछ भी हो, आई रिपीट, सब्जेक्ट कुछ भी हो, लेकिन आप पुराने क्वेश्चन पेपर को जरूर देखें। एट नाइन टेन में जो सवाल बनते हैं बार बार, ऐसा ही यूनिट पढ़कर जाएँ आप, समझ रहे हो मेरी बात को। जैसे कि फिजिक्स में एक सवाल था, अभी मुझे याद आ गया, तो देखो फिजिक्स में एक सवाल था कि अगर 20 हर्ट्ज़ की से जो है कम की आवृत्ति वाली, आई मीन फ्रीक्वेंसी वाली जो आवाज़ होगी, साउंड होगी, उसे आप, उसको क्या कहा जाता है, उसे अल्ट्रा साउंड बोला जाता है या क्या बोला जाता है, नीचे कमेंट आई मीन जो है वो पूछा गया था सवाल। तो ऐसे ऐसे सवाल बने थे जो कि बहुत ही बेसिक्स थे। क्लास टेंथ का ये सब क्वेश्चन है और हो सकता है कि क्लास सेवन्थ में भी साउंड अगर चैप्टर है तो वहाँ भी इसके बारे में बताया गया है कि हम लोग जो है टेन हर्ट्ज, ट्वेंटी हर्ट्ज और ट्वेंटी थाउजेंड हर्ट्ज से ज़्यादा को आवाज़ को हम लोग कैच ही नहीं कर पाते हैं, डॉग उन आवाज़ों को पहचान पाता है। इस तरह के सवाल जो है बने थे। अब बात कर लेते हैं, देखो मैं वेट ए मिनट एक रफ शीट ले लेता हूँ। देखो अब आपके मन में आ रहा होगा कि हाँ ठीक है, मेरा हिंदी है तो हिंदी के लिए क्या पढ़ें आप? तो देखिए, हिंदी का जो आपका सिलेबस है वो आपको कंप्लीटली पढ़कर जाना होगा, लेकिन सिलेबस देखकर डरने वाले जो बच्चे एग्जाम नहीं देने के लिए आए हैं वो बहुत पछताएंगे, क्योंकि सिलेबस में देखो कुछ क्वेश्चन बहुत ही ईजी थे। मैं आपको ईमानदारी से बता देता हूँ, आप थर्टी थ्री परसेंट ले आओगे अगर थ्रू आउट ईयर आपने जो है कंप्लीटली पढ़ा है तो आप ले आओगे। ईजी क्वेश्चन से आपका जो है काम चल जाएगा। हिंदी क्या, यहाँ पे आप सिविक्स लिख दो या फिर आप जो है यहाँ पे हिस्ट्री लिख दो, सभी के लिए मैं कॉमन चीज़ें बता रहा हूँ। हो सकता है कि आपका जो है सिविक्स हिस्ट्री हो, इंग्लिश हो, तो उन सभी के लिए मैं बता दूं कि जो आपने पहले पढ़कर रखा है वहां से आपके लिए जो है इजी क्वेश्चंस को अगर आप करोगे तो आपका काम चल जाएगा। मॉडरेट भी सवाल बने हैं और डिफिकल्ट सवाल भी एग्जामिनेशन में पूछे गए थे। ऐसा नहीं कि ग्रेजुएशन के सवाल नहीं आए थे। ग्रेजुएशन देखो nine ten, eight nine ten से भी सवाल बने थे, ये जो है ये सवाल आपको पास करा देंगे। अब देखो प्लस टू से भी सवाल बने थे, ये जो है मॉडरेट वाले कैटेगरी में आता है, और डिफिकल्ट वाले में जो है I mean plus three या फिर आप ग्रेजुएशन बोल लो, यहाँ से भी सवाल बने थे। तो इन चीज़ों को ध्यान में रख के जाइएगा, घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है। जिनका मैथ वाला पेपर है, प्लीज़ I repeat, चोर सिपाही वाला जो है क्वेश्चन पढ़ लो कि चोर को वो कितने देर में पकड़ लेगा, इस तरह के सवाल, चाल और दूरी वाले सवाल आप जरूर करके जाओ, यानी कि स्पीड वाला क्वेश्चन पढ़कर जाइए आप। हाँ, एक और बात, प्रॉफिट लॉस से भी जो है सवाल बने थे, तो प्रॉफिट लॉस का भी जो है सवाल आपको करके जाना चाहिए। तो इस तरह के सवाल बने थे। एवरेज से भी सवाल पूछा गया था, देखो अब मुझे धीरे धीरे याद आ रहा है, कंपटीशन में ये सब सवाल पूछे गए थे, ठीक है। और इंटीग्रेशन से भी सवाल आया था, मैट्रिक्स से सवाल पूछा गया था। तो इन चीज़ों को ध्यान में रखिएगा, इंटीग्रेशन और जो मैट्रिक्स है उसे आप कर कर जाएंगे। तो ये था रिव्यू, मैं ज़्यादा बड़ा रिव्यू बनाना नहीं चाहता हूँ। कुल जमा बात यह है कि अपने बेसिक्स को अगर आप ठीक करके जाओगे तो आपका जो है काम बन जाएगा। और देखिए रिजल्ट जो है पेपर फोर ही बनाएगा, ये सच्चाई है। लेकिन जिनका पेपर टू और पेपर थ्री अच्छा गया है उनका सिलेक्शन लगभग लगभग है, क्योंकि पेपर फोर में मुझे ये डाउट था, मैं आपको बता देता हूँ ईमानदारी से कि सिलेबस इतना डिफिकल्ट है लोग पास ही नहीं कर पाएंगे। लेकिन सिलेबस को ईजी किया गया है, I mean syllabus को तो डिफिकल्ट ही रखा गया है, बट एग्जाम पैटर्न को ईजी कर दिया गया है, जिस वजह से जो है एग्जाम आप बिल्कुल आराम से देने के लिए जाओगे। देखिए कुछ क्वेश्चन डेफिनेटली आपसे नहीं बनेंगे, आपको लगेगा कि ये डिफिकल्ट है, लेकिन आराम आराम से स्किप करते जाएँ, आपका काम बन जाएगा। मेरे बहुत सारे दोस्तों ने मुझे बोला कि मैथ मैथ वाला का जो है एनालिसिस मत डालो, लोगों का भला हो जाएगा, लेकिन और लोग जो है हम लोगों से ज़्यादा बेटर स्कोर कर जाएंगे। देखिए मेरा काम है ऑनेस्टी के साथ आपके लिए रिव्यू तैयार करना, एनालिसिस तैयार करना। मैंने जो देखा, परखा, समझा, वो आपके साथ साझा कर दूँ ताकि आप अच्छे से एग्जाम दे पाओ। और ये मेरा शुरू से रहा है मोटिव कि मैं आपको जेन्युइन और ऑथेंटिक गाइडेंस जो है प्रोवाइड करता रहूँ। चलिए आप लोग अच्छे से एग्जाम दें, ऑल the very best है आप सभी को। अगर ये रिव्यू अच्छा लगा होगा तो नीचे कमेंट करके जय हिंद जरूर लिखिएगा, ताकि मुझे भी पता चल सके कि रिव्यू को आखिरी तक किसने देखा था। वीडियो को यहाँ तक देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया। Have a good day.